Hi Cheeros family how are you all आप ये फैब्रिक देख रहे हैं, इसका मैं बनाने वाली हूँ plus size princess cut blouse. Plus size blouse and small size blouse में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वही मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिस तरीके से नॉर्मल ब्लाउज़ कट करते हैं हम, पहले लाइनिंग उसी अकॉर्डिंग कट कर लेंगे, वो मैं ऑलरेडी आपको सिखा चुकी हूँ। एंड यहाँ पर हम लाइक्रा फ्यूजिंग पेस्ट कर रहे हैं, स्टीम आयरन का यूज़ करके पेस्टिंग चल रही है। देन उसके बाद हम प्रिंसेस कट करेंगे। बस्ट है 44 तो 4.4 पर हमने राइट साइड से मार्क कर दिया है, ये वाला मार्क हमने 4.4 पर किया है। देन जो यहाँ पर डिफरेंस आता है वो आता है डार्ट पॉइंट का। प्रिंसेस कट में हम 10 लेते हैं स्मॉल साइज़ में, एंड जब हमारा प्लस साइज़ आ जाता है तो यहाँ पर हम 12 या 11.5 लेते हैं। अगर 44 तक साइज़ है तो आप 11.5 लेंगे, 46 है, 48 है देन आप 12 लेंगे। जैसे जैसे साइज़ बढ़ेगा डार्ट पॉइंट जो शोल्डर से नीचे आता है वो भी बढ़ता चला जाएगा। जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है 11.5 है, वो हमारा नीचे स्ट्रेट जाएगा। देन इसके बाद 44 बस्ट है, उसको डिवाइड बाई 4 कर देंगे तो हमारी वैल्यू आएगी 11। 11 हमारी क्या है, फिटिंग है। यहाँ पर हम फिटिंग इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमें प्रिंसेस के लिए मार्क करना है आर्म होल एरिया पर, तो यहाँ से 2 इंच आपने ले लेना है। पहले जो आपने फिटिंग ली है उस पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए, सो दैट आपको आइडिया हो जाएगा कि ये हमारी फिटिंग रहेगी बस लाइन के लिए। देन उसके बाद नीचे से हमें प्रिंसेस कट निकालना है। अब ये लेने के बाद आपको एक डॉटेड लाइन ड्रॉ करनी है डार्ट पॉइंट तक, ठीक है। डॉटेड क्यों करनी है, अगर आप बिगनर हो तो आपको करनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर हम एक कर्व शेप देते हैं, वो किस तरीके से दी जाएगी उसी के लिए यहाँ पर एक डॉटेड लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं इस तरीके से। देखिए इतना ज़्यादा ड्रॉ नहीं किया जाता है मेन फैब्रिक पर, बट ये फैब्रिक सिर्फ आप लोगों को सिखाने के लिए कट कर रही हूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर मार्किंग हो रही है, बट आपको फैब्रिक के साथ इतना ज़्यादा नहीं करना है। अब यहाँ पर आपको 1 इंच अराउंड वैल्यू लेनी है राइट साइड की तरफ इस तरीके से, और उसको आपको नीचे की तरफ डार्ट पॉइंट तक मिला देना है। जो हमारा 4.4 एंड 11.5 पर जो मिलकर बना है वहाँ तक उसे नीचे की तरफ आपको इस तरीके से ले जाना है। ऐसे करके आप नीचे ले जाएंगे। अभी हमारा प्रॉपर शेप नहीं बना है प्रिंसेस कट का, इस तरीके से नहीं कट करना। अब यहाँ पर हम देंगे इसको कर्व। कर्व देने के लिए आप हाफ इंच का वैल्यू ले लीजिए बिल्कुल मिडल में, और इस तरीके से कर्व दे दीजिए लाइक दिस।
एंड ये वाला पॉइंट भी आपको इस तरीके से कर्व देना पड़ेगा। बेसिकली आर्म होल पर जो हमारा झोल बनता है, आप लोग बोलते बहुत ज़्यादा झोल आता है, उसको निकाला जाता है, इसलिए हमने वहाँ पर वन इंच की वैल्यू ली है। यहाँ पर वन पॉइंट फाइव लेंगे और इधर साइड आप सिर्फ वन इंच लेंगे। ऑलराइट, अब यहाँ से आपको इस तरीके से शेप लेते हुए नीचे आना है। आपको बिल्कुल स्ट्रेट लाइन नहीं ड्रॉ करनी है दोनों पॉइंट्स के बीच में, थोड़ा सा कर्वी शेप लेके आपको ड्रॉ करना है। यहाँ पर भी आपको हल्का सा कर्व लेके ड्रॉ करना है। ये शेप आपकी अगर प्रॉपर आएगी तो ही आपकी फिटिंग अच्छी आएगी। princess-cut की ये चीज़ मेन होती है। अब आप देखेंगे ये इन्होंने जो बनाया है स्मॉल साइज़ के लिए बनाया है, क्योंकि बस्ट हैवी होता है प्लस साइजेस का, तो इस कर्व को हम इस तरीके से लेते हैं, इसलिए मैंने इनको करेक्ट भी किया है कि हमारी ये शेप इस तरीके से आएगी, ठीक है, और ये इस तरीके से। अब हमने करना है इसको कट। हमारा यहाँ पर ड्राफ्टिंग पार्ट कंप्लीट हो चुका है। 1.5 एक तरफ लिया है, 1 इंच एक तरफ लिया है, तो टोटल हमारा हो जाएगा 2.5 और ऑलमोस्ट इतना ही हमारा गैप आता है जो बस्ट और अंडर बस्ट के बीच में आता है। इस तरीके से आपको कट करना है। लाइनिंग पार्ट है ये, लाइनिंग पार्ट के सारे पार्ट्स कट कर लेंगे। लाइक हमारे तीन पार्ट्स कट होकर आएंगे, फिर उसको हम मेन फैब्रिक पर रखकर कट करेंगे। इस तरीके से आर्म होल एरिया ये एक्स्ट्रा रहता है, इसीलिए हम फ्रंट से इसको कट करते हैं। अगर आपको बेसिक समझ में आएगा ना स्टिचिंग का, ड्राफ्टिंग का, तो आप ना आगे चलकर अपने पैटर्न्स खुद से बनाना स्टार्ट कर दोगे। आपको किसी मतलब एज सच को किसी कोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये पैटर्न क्रिएट करने के लिए आपको पर्टिकुलर कोई टॉपिक है जो कवर करना पड़ेगा कि किस तरीके से की जाती है। आप जब बेसिक समझ जाओगे ना कि कहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है, कहाँ से कट करना होता है और क्यों कट कर रहे होते हैं, तो आप अपनी डिज़ाइंस खुद से बनाना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें सारी चीज़ें हैं कि आपका बेसिक कितना क्लियर है। जितना ज़्यादा बेसिक क्लियर होगा उतनी ज़्यादा चीज़ें आप कर पाओगे। इस तरीके से देखिए हमने ये पार्ट्स कट कर दिए हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में फैशन डिज़ाइनिंग सीखनी है एंड आपका ड्रीम है कि आपको फैशन डिज़ाइनर बनना है, बट आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, आपके पास टाइम भी नहीं है, तो फिर आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स के लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सारी डिटेल मैंने अपने बायो में डाली हुई है। देखिए बस्ट यहाँ पर 44 है। अब हम पीछे का बैकलेस बना रहे हैं। बैकलेस इस तरीके का बना रहे हैं कि पीछे नेट रहेगा, देन उसके बाद ये जो लाइनिंग फैब्रिक है वो हमारा अंदर की तरफ कट जाएगा। लाइनिंग फैब्रिक हमारा बैकलेस रहेगा। तो 11 हमारा फिटिंग एरिया है। देन हमने 9 पर मार्क कर लिया क्योंकि बैकलेस बना रहे हैं, पीछे की तरफ बहुत ज़्यादा फैब्रिक नहीं रखना है, इसलिए हमने 11 से 2 इंच एक्स्ट्रा लेकर हमने शेप बनानी है। जितना आपने नेक डेप्थ रखना है, नेक की डेप्थ रखनी है, वो मार्क कर लीजिए और इस तरीके से आप दोनों लाइंस को मिला दीजिए।
यहाँ पर जब आपकी लाइंस मैच हो जाएंगी उस पॉइंट से आपको देखना है कि आपको किस तरीके की शेप रखनी है बैक साइड की, वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। क्योंकि फ्यूजिंग के साथ मैं नेक डिज़ाइन करवाती हूँ तो इसमें मेरा प्लस पॉइंट ये रहता है कि मेरा अलग से नेक बनाने का टाइम बच जाता है और फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छे लेवल की आती है। इस तरीके से ये नेक का शेप दे दिया हमने और ये ऊपर का जो भी पार्ट है वो कटेगा। अब ये आ गया हमारा यहाँ पर मेन फैब्रिक। इस तरीके से बैक हमने अभी कट नहीं किया है क्योंकि फ्रंट एंड बैक दोनों पार्ट में इसी अकॉर्डिंग कट करूँगी। तो यहाँ पर इसको रखेंगे और कट कर लेंगे। अब आप देखेंगे मेन फैब्रिक जो है हमारा उस नेट, नेट फैब्रिक है, उसके ऊपर सीक्वेंस का वर्क है, पर्ल्स का वर्क है एंड ट्रांसपेरेंट है। ठीक है, अभी इसके लिए हमें नीचे एक लाइनिंग चाहिए, देन उसके नीचे फिर हमारा ये वाला लाइनिंग लगेगा। तो इसकी लाइनिंग के लिए आप चाहें तो सैटिन यूज़ कर सकते हैं या फिर टाफ्टा फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं। टाफ्टा फिर भी थोड़ा हैवी हो जाएगा, आप क्रेप भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो लाइट वेटेड फैब्रिक रहेगा वही आपको पिक करना पड़ेगा लाइनिंग के लिए। नीचे से कट वर्क मेरे को नहीं रखना है, ऑलरेडी एक ब्लाउज़ में बना चुकी हूँ कट वर्क का, तो इस बार नहीं बनाना है। एंड हमें ब्लाउज़ की लेंथ भी थोड़ी ज़्यादा रखनी है, इसलिए कट वर्क निकाल दिया है। डार्ट डालने में फिर बाद में दिक्कत आती है। अब ये हो चुका है कट, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बेसिक ब्लाउज़ है। बाद में जो क्रिएट करते हैं हम इसके बाद करते हैं। ये हो गया फ्रंट का पार्ट एंड बैक का पार्ट। ठीक है, अब यहाँ से हम बैक पार्ट को ही फिर से पिक करेंगे। ये तो हमने रेफरेंस के लिए ले लिया था कि इस तरीके से हमें back and front part cut करने हैं। अब आएगा ये पार्ट जिसको हमें कट करना है बैकलेस के लिए, जो हमने मार्किंग की थी पिंक कलर में, इसको कट कर देंगे एंड ऊपर का हमारा किसी यूज़ का नहीं है, उसको अलग साइड में कर देंगे। अब इसको खोल कर रखेंगे और इसके ऊपर रख देंगे पीछे का पार्ट। अब आप समझ गए होंगे कि किस तरीके का बैकलेस मैं आप लोगों को बोल रही थी कि हमें तैयार करना है। पीछे नेट रहेगा, आप चाहे कितना भी डीप अब इसमें नेक बना दीजिए। इस टाइप के गले में हम ज़्यादा डीप नहीं बनाते, ऑलमोस्ट टू या थ्री इंच का गहराई रखते हैं। अब ये है फ्रंट पार्ट, ये मिडल पार्ट हो गया। देन इसके बाद लेफ़्ट पार्ट, राइट पार्ट दोनों रखेंगे एंड कट करेंगे। अब आप देख रहे हैं कितना डिफरेंस आता है जब हम कटिंग किया हुआ फैब्रिक और मेन फैब्रिक के ऊपर रखते हैं। देखिए जो आर्म होल का मेन एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी हमारा कट हो जाता है और अंडर बस्ट का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है वो भी यहाँ पर कट हो जाता है। तो इसीलिए princess-cut मोस्टली लोग प्रेफर करते हैं क्योंकि उसमें क्या होता है, फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो इस तरीके से आपको कटिंग कर लेनी है, फिर लाइनिंग फैब्रिक भी कट करना है। इस वीडियो में मैंने सिर्फ आपको सिखाया है ड्राफ्टिंग एंड कटिंग। स्टिचिंग के लिए आप मेरे और वीडियोस को जाकर चेक कर लीजिए, सारी चीज़ें बहुत डिटेल में सिखा रही हूँ, क्योंकि आप लोगों के कमेंट आते हैं कि इसका स्टिचिंग वीडियो डालिए, इसका ड्राफ्टिंग वीडियो डालिए। एंड Plus size के लिए मेरे पास कमेंट आया था, तभी मैंने इसको शूट किया है और वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो कमेंट में रेड हार्ट सेंड कर देना, मुझे लगेगा कि हाँ आप लोगों को मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं। अभी ये वाला पार्ट कट करने के बाद हमारे थ्री पार्ट्स हमारे पास आ जाएँगे। जब हम इनको स्टिच करना होता है तो पिन की हेल्प से हम मेन फैब्रिक को, लाइनिंग को एंड नीचे की जो एक और लाइनिंग लगती है उनको अटैच करते हैं, then उसके बाद स्टिच करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे बिल्कुल भी फास्ट फॉरवर्ड वीडियो मैंने नहीं किया है। आप लोगों को आइडिया लग जाना चाहिए कि ड्राफ्टिंग एंड कटिंग में ही कितना टाइम लग जाता है। ये साइड में बिल्कुल फिनिश करके हमें कट करना है, ज़रा सा भी हाफ इंच भी एक्स्ट्रा कहीं फैब्रिक दिखेगा उसको कट कर लेंगे। यहाँ पर पिन अगर लगाकर आप कट करोगे तो आपका जो ऊपर का फैब्रिक है वो इधर उधर मूव नहीं करेगा, क्योंकि फैब्रिक इधर उधर मूव करेगा तो फिर ऑब्वियसली आपका आ, थोड़ा हाफ इंच इधर उधर जाएगा ही एंड फिर फिटिंग में भी दिक्कत आएगी। तो मैंने वो नहीं किया है और उसको बड़े ध्यान से मैं पकड़ पकड़ कर कर रही हूँ कट, क्योंकि आ, वीडियो शूट करना है एंड बीच में मुझे गैप भी नहीं लेना था, तो जल्दी जल्दी ये चीज़ मैं कर रही थी। बट आप पिन लगा कर कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। आप देखिए इसको बराबर रख कर भी चेक करना पड़ेगा अब, क्योंकि मैंने पिन्स नहीं लगाए हैं। अगर जहाँ भी एक्स्ट्रा होगा तो फिर मुझे कट करना पड़ेगा। ठीक है, ये तो हमारा प्रॉपर हो चुका है एंड ये भी प्रॉपर है हमारा। सो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि मेरे हाथ में कितनी फिनिशिंग है, क्योंकि मुझे ये करते करते बहुत टाइम हो चुका है एंड मेरा पैशन है, तो <laughs> या थोड़ा सा ध्यान मैं ज़्यादा देती हूँ इन चीज़ों पे। इस तरीके से कटिंग करने के बाद अब बारी आती है हमारी स्लीव्स की। स्लीव्स हमें थोड़ी सी लॉन्ग में रखनी है। जो लेंथ है स्लीव की वो हमारी है ट्वेंटी टू, ऑलराइट। फिर उसमें हम स्लीव्स को लॉन्ग रखने वाले हैं तो उसकी लेंथ और ज़्यादा इंक्रीज़ कर देंगे। तो आप चाहें तो ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट जो भी आपको सही लगे वो ले लेंगे। तो यहाँ से हमने जो विड्थ ली है स्लीव्स के लिए वो नाइन ली है। इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे और बिल्कुल कॉर्नर पर नहीं करना है, थोड़ा सा थ्री या फोर इंच इधर की साइड करना है, क्योंकि यही पॉइंट है हमारा सबसे हाईएस्ट पॉइंट ये रहेगा जहाँ पर हमें ज़्यादा फैब्रिक चाहिएगा। यहाँ पर फिर हमने रिस्ट का मेज़रमेंट लेकर सीधे वहाँ से फिटिंग मिला दी है। ये सिर्फ रफ़ हमारी यहाँ पे मार्किंग हो रही है एंड कटिंग हो रही है। मेन चीज़ आती है फिटिंग। फिटिंग के बाद जितना भी फैब्रिक एक्स्ट्रा रहता है उसको हम कट कर देते हैं। तो यहाँ पर इसकी ड्राफ्टिंग इसी तरीके से की जाएगी। देखिए हमारे स्लीव्स की लेंथ जो है वो ट्वेंटी टू है और उसमें हमने लेंथ जो एक्स्ट्रा रखी है ये है हमारी एक्चुअल लेंथ। और लॉन्ग स्लीव बनाने के लिए जैसे यहाँ पाँच लिया, ये भी आपका पाँच ही लेंगे हम, क्योंकि स्लीव्स की लेंथ बढ़ रही है लेकिन उसके चौड़ाई वगैरह में कोई भी चेंजेस नहीं आ रहे हैं। कट कर लेंगे। देन उसके बाद का नेक्स्ट प्रोसेस ये रहता है, जिस तरीके से हमारे आर्म होल होते हैं फ्रंट पर, दोनों स्लीव्स में हम फ्रंट पर आर्म होल कट करते हैं। आर्म होल कट करने से क्या होता है, जो एक्स्ट्रा फैब्रिक जैसे हमने आर्म होल princess-cut में निकाला था उसी तरीके से थोड़ा सा हाफ इंच यहाँ से कट कर देंगे आर्म होल से, तो वो भी हमारा एक्स्ट्रा ही रहता है। और उसको कट करने के बाद कभी भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा आर्म होल पर नहीं दिखेगा, प्रॉपर फिटिंग आएगी। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो मैं आपको वीडियोस में साथ-साथ बताती रहती हूँ कि ये चीज़ें करते हैं तो क्यों करते हैं। और लोगों की वीडियो देखोगे तो बताएंगे यहाँ से हाफ इंच कर दो, यहाँ से टू इंच कर दो, रीज़न कुछ भी नहीं देते हैं। तो आपको ये चीज़ें रटनी नहीं है, याद नहीं करनी है, आपको पता होना चाहिए कि हाफ इंच कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। और जब आप अपने क्लाइंट को सामने देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाफ इंच की ज़रूरत है हमें या वन इंच की ज़रूरत है या फिर बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, ऐसे ही बस्ट और अंडर बस्ट में कितना गैप है उसके अकॉर्डिंग भी हम डार्ट्स डालते हैं। जैसे मैंने जो लिया है टू पॉइंट फाइव लिया है, बट आपको ये चीज़ मेज़र करनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा खुद से कि क्लाइंट का बस्ट हैवी है या फिर नॉर्मल है, उसके अकॉर्डिंग आपको फिर एवरेज निकाल कर डार्ट्स डालने पड़ेंगे जो कि हमने पहले डाले हैं। बाकी और डिटेल में जानने के लिए आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर कोर्स ज्वाइन कर कर आपको कोई भी डाउट एज सच नहीं रहने वाला इन फ्यूचर। छोटी-छोटी चीज़ें बहुत ही डिटेल में सिखाई हुई हैं। चलिए गाइस, ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, love you all.